Hello friends, today we are going to do board exam question paper of class 10th. सबसे पहले फ्रेंड्स हम करेंगे सेक्शन ए रीडिंग स्किल से पेपर की शुरुआत। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास read the following passage and answer the question that follow. तो इस सेक्शन में फ्रेंड्स हमारे पास दो क्वेश्चन होंगे टेन मार्क्स ईच और दोनों ही अनसीन पैसेज हैं हमारे पास और दोनों का टोटल होगा हमारे पास ट्वेंटी मार्क्स जैसे कि आप देख सकते हैं। फ़र्स्ट पैराग्राफ सेकंड पैराग्राफ और थर्ड पैराग्राफ यहाँ है और ये है बाकी पैराग्राफ फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ और सेवेंथ। इस पैसेज में टोटल सेवन पैराग्राफ्स हैं। और फ्रेंड्स इस पैसेज में बेसिकली गोल्ड की स्टोरी बताई गई है कि गोल्ड जो है वो कैसे इम्पोर्टेंस रखता था हमारे लिए ओल्डर टाइम्स में और गोल्ड कहाँ पाया जाता था। बेसिकली इसमें साउथ अफ्रीका की गोल्ड माइंस के बारे में बात की गई है, जो कि लार्जली ब्लैक लेबरर्स की एम्प्लॉयमेंट पर डिपेंड होती थी। और इसमें दो तीन किंग्स के बारे में भी डिस्कशन हुई है। एक किंग था टूटन खामेन जिसे एक गोल्ड के कॉफिन में बरी किया गया था। ऐसे इस करके हमें पैराग्राफ को रीड करके नीचे दी गई क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। अब है हमारे पास यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस। इसमें टेन क्वेश्चंस रहेंगे हमारे पास। पहला है when was king Tutankhamen buried. इसका आंसर जब आपके स्टडी को पढ़ेंगे, यानी अनसीन पैसेज को पढ़ेंगे, तब आपको पता लग जाएगा। वैसे मैं आपको बताता हूँ कि इसका answer thirty three hundred years ago है। सेकेंड है why did Egyptians hold gold in great esteem. Third, according to the passage which of the following statements is not true. Passage पढ़ने है उसके बाद इसमें से बताने कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। फोर्थ है the wandering Israelites worship the golden calf and dash. Friends उसके बाद है हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू, हमारा दूसरा अनसीन पैसेज जो कि सेम टेन मार्क्स कैरी करता है और इसके अंदर हमें मार्स मिशन के बारे में, Indian space research organisation, space ISRO और सैटेलाइट्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है और उसी बेसिस की अंडरस्टैंडिंग पर हमें नीचे दिए गए क्वेश्चंस को आंसर करना है।
ये क्वेश्चंस हैं जो हमें आंसर करने हैं। फ़र्स्ट है infer one reason for the following based on the information paragraph one. इस क्वेश्चन का आंसर यानी इसका रीज़न हमने पैराग्राफ वन से देना है। The blackout phase is significant because, क्यों है ये सिग्निफिकेंट, इसका रीज़न हम पैराग्राफ वन से देंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, थर्ड है, फोर्थ है और ये फिफ्थ वन है। ये हमारे सिक्स टू टेन क्वेश्चंस हैं जो सेकंड पैराग्राफ है उसके। उसके बाद फ्रेंड्स है हमारे पास section B, grammar and creative writing skills का। Friends grammar and creative writing skills में बेसिकली हमारे पास ट्वेल्व क्वेश्चंस होते हैं जिसमें से हमें कोई टेन करने होते हैं। और इसमें बेसिकली जो हमारे क्वेश्चंस आते हैं वो होते हैं रिपोर्टेड स्पीच से, टेंसेस से, डिटर्मिनर से और मॉडल से। और फ्रेंड्स अगर आप इनकी प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप बीबीसी से कर सकते हैं और बीबीसी के सॉल्यूशंस नेक्स्ट वीडियोस में आपको मिल जाएँगे, आप वहाँ से बीबीसी की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। बेसिकली सेक्शन बी में हमारे पास डिटर्मिनर्स, टेंसेस हो जाते हैं, subject verb agreement, modals, reported speech और एक्टिव पैसिव वॉइस के क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद हमारे पास दो राइटिंग स्किल्स आ जाती हैं, क्वेश्चन नंबर और क्वेश्चन नंबर फाइव की तरह। क्वेश्चन नंबर फोर में हमें दो लेटर्स मिलेंगी और दोनों में होगी चॉइस। पहले वाली लेटर है हमें एडिटर को और अगले वाली लेटर है एक बिजनेस लेटर है जिसकी वर्ड लिमिट हमें गिवन है हंड्रेड से वन ट्वेंटी वर्ड्स, यानी हंड्रेड से वन ट्वेंटी वर्ड्स में ही हमें अपने लेटर कंप्लीट करनी है। फ्रेंड्स उसके बाद है हमारे पास एनालिटिकल पैराग्राफ और फ्रेंड्स इसमें भी हमें चॉइस मिलेगी और वर्ड लिमिट क्वेश्चन में स्पेशली मेंशन किया गया है कि इन अबाउट हंड्रेड वर्ड्स तो हमें वर्ड लिमिट को एक्सीड बिल्कुल भी नहीं करना है और वर्ड लिमिट के अंदर ही हमने पैराग्राफ को एनालाइज करना है। ये है पहले वाले एनालिटिकल पैराग्राफ का ग्राफ जो आपको पैराग्राफ में एनालाइज करना है। ऑप्शन में पार्ट बी है अब हमारे पास, इसकी भी वर्ड लिमिट हंड्रेड वर्ड्स ही रहेगी।
फ्रेंड्स उसके बाद है हमारे पास सेक्शन सी लिटरेचर पार्ट और ये इस पेपर का आखिरी सेक्शन रहेगा जो कि फोर्टी मार्क्स कंटेन करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर सेवन इसमें हमारे पास एमसीक्यू रहेंगे, जो कि सीन पैसेज आप कह सकते हैं, जो हमारी बुक के अंदर से ही आएँगे। और इसमें भी हमें ऑप्शन मिलेगी, दो ऑप्शंस होंगे सिक्स का ए पार्ट और बी पार्ट तो इनमें से भी हमें कोई एक ही करना है और ये एक पैसेज फाइव मार्क्स कंटेन करेगा। ये है सेकंड ऑप्शन में सिक्स्थ क्वेश्चन का सीन पैसेज। फिर उसके बाद सेम है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन जिसके पास हमारे पास होंगी टू ऑप्शंस और ये दोनों जो पैसेज होंगे वो एक्सट्रैक्ट होंगे हमारी पोएम से और क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो चैप्टर के एक्सट्रैक्ट होते हैं। फ्रेंड्स उसके बाद सीरीज़ में है हमारे पास question number eight read the following questions and answer any four out of the five questions given below. Question number eight में हमारे पास फाइव क्वेश्चंस होंगे टोटल जिसमें से हमें कोई भी बेस्ट फोर अटेम्प्ट करने हैं जो हमें बेस्ट आते हैं और अच्छे से आते हैं। और ये क्वेश्चंस थ्री नंबर कंटेन करेंगे। यानी एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का है। उसके बाद है हमारे पास question number nine read the following questions and answer in two of the three given questions that follow. Friends हमारे पास इंग्लिश के लिटरेचर में टू बुक्स हैं, एक फ़र्स्ट फ्लाइट्स और एक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट तो जो क्वेश्चन नंबर एट है वो फ़र्स्ट फ़्लाइट पे होगा और क्वेश्चन नंबर नाइन के जो क्वेश्चन है वो फुटप्रिंट्स विदाउट फीट से आएँगे। इसमें हमारे पास थ्री क्वेश्चंस गिवन होंगे जो कि तीन नंबर के होंगे, यानी तीन नंबर का एक क्वेश्चन है जिसमें से हमें कोई दो करने हैं। ये रहे क्वेश्चन नंबर नाइन का पार्ट बी और पार्ट सी। उसके बाद फ्रेंड्स हमारे पास टू क्वेश्चंस रह गए हैं, क्वेश्चन नंबर टेन और क्वेश्चन नंबर इलेवन।
जिसमें हमें दो क्वेश्चन में से कोई एक क्वेश्चन करना है और ये एक क्वेश्चन सिक्स नंबर का यानी हम लॉन्ग क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। Answer any one of the following question in hundred to one twenty words. Word limit हमें गिवन है हंड्रेड टू वन ट्वेंटी और इसी में हमें आंसर देना है। पहला है motivation plays an important role in taking risk in life and in succeeding do you agree discuss with reference to the pilot of the old Dakota and the young seagull तो फ्रेंड्स ये वाला क्वेश्चन है हमारे chapter two stories about flying से, यानी फ़र्स्ट फ़्लाइट बुक से है और ये वाला भी फ़र्स्ट फ़्लाइट बुक से ही है। Valli was an extraordinary girl who had self confidence and courage to realise her ambition by planning and drawing on her spirit of adventure. Discuss in reference to chapter Madam Rides the Bus. Madam Rides the Bus का ये वाला क्वेश्चन और ये टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग का है। इसमें से कोई हमें एक अटेम्प्ट करना है जो सबसे अच्छी तरह आता है, हम वही अटेम्प्ट करेंगे। Question number eleven answer any about about the following question in hundred to one twenty word same question number ten की तरह इसमें भी कोई एक अटेम्प्ट करना है इन दो क्वेश्चंस में से। पहला वाला चैप्टर रहेगा हमारा भोली का, जिसमें से हमें क्वेश्चन आया है destiny had been cruel to Bholi yet she made a place for herself in the conservative society discuss six marks का क्वेश्चन है ये। और ऑप्शन में है हमारे पास Matilda was proud of her beauty and charm and this leads to her downfall elaborate और ये है हमारा chapter the necklace thank you friends.